International trade theories, mercantilism, absolute, comparative, factor endowment और international product life cycle theory को। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो जैसा कि आपको पता है कि आपके सिलेबस में दो थ्योरीज हैं, International Trade Theories और दूसरा है इंटरनेशनल इन्वेस्टमेंट थ्योरी। तो इंटरनेशनल ट्रेड थ्योरी में ये पांच थ्योरी जो आपने नाम बताया मैंने कि mercantilism theory, absolute cost theory, comparative cost theory, factor endowment theory और international product life cycle theory, ये इंटरनेशनल ट्रेड थ्योरी से रिलेटेड है। इनको हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। वहीं पे दूसरे वीडियो में इंटरनेशनल इन्वेस्टमेंट थ्योरी को हम डिस्कस करेंगे, जहाँ पे थ्योरी ऑफ कैपिटल मूवमेंट है, मार्केट इम्परफेक्शन थ्योरी है, इंटरनेशनलाइजेशन थ्योरी है, लोकेशन स्पेसिफिक एडवांटेज थ्योरी है और एक्लेक्टिक थ्योरी है। तो पांच थ्योरी इन्वेस्टमेंट में और पांच थ्योरी ट्रेड में है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले है कि मर्केंटिलिज्म। तो मर्केंटिलिज्म थ्योरी में बहुत ही ईजी थ्योरी है। यहाँ पे ये सीधा सीधा कहा गया है कि यहाँ पे आपको जो है बुलियन यानी कि गोल्ड और सिल्वर में अपने देश में जो है वेल्थ मैक्सिमाइज करना है और इसको जो है मैक्सिमाइज करना है एक्सपोर्ट करके। जब इंटरनेशनल ट्रेड की बात होती है, जब आप ट्रेड करते हो इंटरनेशनली दूसरे कंट्री में, तो वहाँ पे आपके जो कंट्री का फोकस होता है वो किस पे होता है कि ज़्यादा से ज़्यादा वेल्थ यानी गोल्ड और सिल्वर के रूप में अपने यहाँ पे वेल्थ एक्यूमुलेट करना एक्सपोर्ट करके और इम्पोर्ट को कम करना। क्योंकि इम्पोर्ट करेंगे तो हमारा वेल्थ दूसरे कंट्री में चला जाएगा, एक्सपोर्ट करेंगे तो दूसरे के कंट्री का वेल्थ जो है गोल्ड और सिल्वर के फॉर्म में हमारे कंट्री में आ जाएगा। तो इसलिए यहाँ पे मर्केंटिलिज्म थ्योरी में क्या कहा गया कि ज़्यादा से ज़्यादा एक्सपोर्ट करिए और इंपोर्ट को मिनिमाइज करिए। Mercantilism is an economic policy that is design to maximise the export and minimise the import for an economy. तो यहाँ पे एक्सपोर्ट को मैक्सिमाइज करना होता है। It promotes imperialism, colonialism, tariff subsidies on traded goods to achieve that goal. तो अब ज़्यादा से ज़्यादा एक्सपोर्ट करना है और इंपोर्ट को मिनिमाइज करना है, तो उसके लिए क्या करना होगा बताओ। ऐसी बात है कि जो इंपोर्ट हो रहा है उस पर टैरिफ लगा दीजिए और जो एक्सपोर्ट हो रहा है उन पर सब्सिडीज़ दीजिए। तो सब्सिडीज़ दे देंगे अगर एक्सपोर्ट करने वाले पे तो एक्सपोर्ट ज़्यादा होगा और टैरिफ लगा देंगे इंपोर्ट पे तो बट ऑब्वियसली इंपोर्ट क्या हो जाएगा, मिनिमाइज हो जाएगा। तो ये कुछ टेक्निक है जिसके थ्रू जो है इस इस गोल को अचीव किया जाता है कि ज़्यादा से ज़्यादा वेल्थ को मैक्सिमाइज करना है एक्सपोर्ट करके। तो government sought to ensure that export exceed import and to accumulate wealth in the form of bullion. Bullion market मतलब क्या होता है, जहाँ पे गोल्ड और सिल्वर का लेन देन होता है। तो बुलियन का मतलब क्या है, गोल्ड और सिल्वर। तो गवर्नमेंट का मोटिव क्या होता है यहाँ पे मर्केंटिलिज्म थ्योरी के अकॉर्डिंग कि ज़्यादा से ज़्यादा जो है एक्सपोर्ट करना और ज़्यादा से ज़्यादा वेल्थ मैक्सिमाइज करना बुलियन के फॉर्म में यानी गोल्ड और सिल्वर के फॉर्म में, और इंपोर्ट को मिनिमाइज करना। तो ये जो मर्केंटिलिज्म थ्योरी था, ये जो आइडिया था, ये दिया गया था जीन बैप्टिस्ट कोलबर्ट द्वारा, जिनको मर्केंटाइल आइडियल भी कहते हैं। तो आप इस फिगर से भी देख सकते हैं। देखिए यहाँ पे फिगर में आप समझ रहे होंगे कि एक्सपोर्ट को ज़्यादा करना है, मोर एक्सपोर्ट, और इंपोर्ट को कम करना, जिससे कि बैलेंस ऑफ पेमेंट जो होता है, बैलेंस ऑफ ट्रेड जो होता है, वो आपके लिए फेवरेबल होगा। वहीं पर दूसरे वाले फिगर में आप देख सकते हैं कि मदर्स कंट्री ट्रेजरी यानी कि जो अपने होम कंट्री की ट्रेजरी होती है उसको फुल करना, किससे, गोल्ड और सिल्वर से, वेल्थ मैक्सिमाइजेशन, गोल्ड और सिल्वर से अपनी ट्रेजरी, अपने खजाने को भर लेना। तो वही क्या होता है, मर्केंटिलिज्म थ्योरी का मेन मोटिव होता है। तो यहाँ पे इसको कैसे किया जा सकता है, जब ज़्यादा एक्सपोर्ट करेंगे और इंपोर्ट को मिनिमाइज करेंगे। तो एक्सपोर्ट पे आप जो है सब्सिडीज देंगे और मिनिमम इम्पोर्ट पे आप क्या करेंगे, टैरिफ्स लगा देंगे। तो इससे क्या होगा, एक्सपोर्ट मैक्सिमाइज होगा। नेक्स्ट थ्योरी है एब्सोल्यूट कॉस्ट एडवांटेज थ्योरी। तो देखिए एब्सोल्यूट कॉस्ट एडवांटेज होता है कि यहाँ पे कि जब आप किसी दूसरे कंट्री से कोई प्रोडक्ट ज़्यादा कम कॉस्ट में बना रहे हैं, वहीं पे आपसे आपके अकॉर्डिंग कोई दूसरी कंट्री कोई दूसरा प्रोडक्ट जो है कम कॉस्ट में बना रही है, तो क्या हो जाएगा कि उसका cost advantage, absolute cost advantage हो जाएगा दूसरे प्रोडक्ट में, आपके पास हो जाएगा एब्सोल्यूट कॉस्ट एडवांटेज दूसरे प्रोडक्ट में। अब एग्जाम्पल के तौर पर समझिए कि इंडिया और चाइना है। इंडिया एक लेबर पर आवर काम कराकर जो है वीट सिक्स यूनिट जो है प्रोड्यूस करता है, वहीं पे इंडिया एक लेबर पर आवर जो है काम करा के राइस दो यूनिट प्रोड्यूस करता है। अब चाइना की बात कर लें कि चाइना एक लेबर पर आवर काम करा के वीट को दो यूनिट प्रोड्यूस करता है, वहीं पे चाइना एक लेबर पर आवर काम करा के राइस के फाइव यूनिट प्रोड्यूस करता है। तो इस हिसाब से इंडिया के पास एब्सोल्यूट कॉस्ट एडवांटेज किसमें हो गया, वीट में, क्योंकि एक लेबर पर आवर काम करा के छः यूनिट प्रोड्यूस कर रहा है, वहीं पे चाइना एक लेबर पर आवर काम करा के वीट को दो यूनिट प्रोड्यूस कर रहा है। तो एब्सोल्यूट कॉस्ट एडवांटेज किसका हो गया, इंडिया का। वहीं पर राइस के केस में एब्सोल्यूट कॉस्ट एडवांटेज किसका हो गया, चाइना का, क्योंकि इंडिया एक लेबर पर आवर काम करा के दो ही यूनिट प्रोड्यूस कर पा रहा है, वहीं पर चाइना एक लेबर पर आवर काम करा के पाँच यूनिट राइस का प्रोड्यूस कर रहा है। तो एब्सोल्यूट कॉस्ट एडवांटेज यानी कि कौन सी कंट्री किस प्रोडक्ट को कितने कम कॉस्ट में बनाने में सक्षम है। तो अगर आपसे कोई प्रोडक्ट है, जैसे आप वीट बना रहे हैं, तो आपसे कम कॉस्ट में सामने वाली कंट्री बना रही है, तो यानी कि उसके पास एब्सोल्यूट कॉस्ट एडवांटेज है। वहीं पे दूसरे वाली कंट्री के कॉम्पेटिव में आप कम कॉस्ट में कोई प्रोडक्ट प्रोड्यूस कर रहे हो, तो यानी कि आपके पास एब्सोल्यूट कॉस्ट एडवांटेज है। तो एब्सोल्यूट कॉस्ट एडवांटेज थ्योरी में यही होता है कि जो प्रोडक्ट आप जो है सस्ते में बना रहे हो उसको आप एक्सपोर्ट करिए, और जो प्रोडक्ट आप जो है दूसरे कंट्री के अकॉर्डिंग ज़्यादा कॉस्ट में बना रहे हो तो उसको आप जो है इम्पोर्ट कर लीजिए। Absolute cost advantage theory refers to the ability of a business to produce more, sell more of good or service that that competitor using the same amount of resource, यानी कि सेम अमाउंट ऑफ रिसोर्स का यूज़ करके आप जो है कम कॉस्ट में प्रोड्यूस कर ले रहे हो, वहीं पे सामने वाला ज़्यादा कॉस्ट में प्रोड्यूस कर रहे हो, तो यानी कि आपके पास क्या हो जाएगा, एब्सोल्यूट कॉस्ट एडवांटेज। जैसा कि अभी एग्जांपल मैंने बताया कि एक लेबर पर आवर, एक ही लेबर आप जो है पर आवर काम करा रहे हो, तो इंडिया उसमें छः यूनिट गेहूँ का यूज़ कर रहा है और चाइना जो है दो ही यूनिट प्रोड्यूस कर पा रहा है, तो इंडिया के पास एब्सोल्यूट कॉस्ट एडवांटेज हो गया वीट के लिए। An individual business or country is said to have an absolute advantage if it can produce a good at lower cost than other individual business country. यानी कि कोई भी कंट्री हो, चाहे वो इंडिविजुअल हो चाहे बिजनेस हो, अगर वो लोअर कॉस्ट में गुड्स को प्रोड्यूस कर रहा है as per comparison to other country और बिजनेस और इंडिविजुअल, तो उसके पास क्या हो जाए, एब्सोल्यूट कॉस्ट एडवांटेज हो जाता है। तो ये जो थ्योरी थी वो दी गई थी एडम स्मिथ द्वारा। एडम स्मिथ ने इस थ्योरी को प्रोपाउंड किया था। तो इस सर्कमस्टेंस में क्या होता है कि जब आपके पास एब्सोल्यूट कॉस्ट एडवांटेज होता है as per comparison to other country, तो इस केस में क्या होता है, ट्रेड होता है। जो हम सस्ते में बना ले रहे हैं, कम कॉस्ट में बना ले रहे हैं, हम आपको एक्सपोर्ट कर देंगे, जो आप कम कॉस्ट में बना ले रहे हो वो हम, हम आपसे इंपोर्ट कर लेंगे। तो ये इंटरनेशनल ट्रेड हो गया। Under such circumstances an exchange of goods will take place only if of each of the two countries can produce one commodity at an absolutely lower production cost than the other country. तो जो एग्जांपल बताया कि इंडिया जो है एक लेबर पर आवर पे छः यूनिट गेहूँ ही बना ले रहा है और जो है चाइना एक लेबर पर आवर पे दो, तो इंडिया क्या करेगी, वीट को एक्सपोर्ट कर देगी। वहीं पे इंडिया राइस का एक लेबर पर यूनिट our को दो यूनिट बना रही है और चाइना एक लेबर पर आवर काम कराकर राइस का पाँच यूनिट प्रोड्यूस कर रही है। तो हम चाइना जो है एक्सपोर्ट करे करेगी इंडिया को राइस एक्सपोर्ट करेगी। तो व्हीट जो है एक्सपोर्ट किया गया इंडिया द्वारा चाइना को और राइस जो है एक्सपोर्ट किया गया चाइना द्वारा इंडिया को। तो ये Absolute Cost Advantage theory है। क्यों? क्योंकि चाइना जो है चावल जो है राइस को जो है लो कॉस्ट में प्रोड्यूस कर पा रहा था, वहीं पे इंडिया जो है व्हीट को लो कॉस्ट पे प्रोड्यूस कर पा रहा था, दोनों ने आपस में ट्रेड किया। तो यही Absolute Cost Advantage theory कहलाता है। नेक्स्ट आपका जो है वह है comparative cost theory. Comparative cost theory यहाँ पे क्या होता है कि आप सपोज करिए ये थ्योरी जो है डेविड रिकार्डो ने दी थी। तो आप सपोज करिए कि इंडिया और चाइना है, तो इंडिया जो है दो प्रोडक्ट बना रहा है व्हीट और राइस, और दोनों में ही उसके पास जो है Absolute Cost Advantage theory है, यानी कि दोनों ही प्रोडक्ट व्हीट और राइस दोनों ही इंडिया जो है सस्ते लो कॉस्ट पे प्रोड्यूस कर पा रहा है then China. तो अब क्या एक्सपोर्ट नहीं होगा? होगा। यहाँ पे होता क्या है कि जो सामान जो है ज़्यादा कॉम्पेटिव आप कर रहे हो, तो जो सामान दोनों में व्हीट और राइस दोनों में Absolute Cost Advantage है इंडिया के पास। अब उन दोनों में कंपैरिजन होगा कि कौन सा ज़्यादा कम कॉस्ट में जो है प्रोड्यूस किया जा रहा है, उन दोनों में भी कौन से कम कॉस्ट में प्रोड्यूस ज़्यादा किया जा रहा है ज़्यादा यूनिट को, उसको जो है हम एक्सपोर्ट करेंगे और जो दूसरा है उसको हम इम्पोर्ट कर लेंगे। अब सपोज करिए कि इंडिया है व्हीट को वन लेबर पर आवर में छः यूनिट प्रोड्यूस कर रही है, वहीं पर राइस भी वन लेबर पर आवर में फोर यूनिट प्रोड्यूस कर रही है, और चाइना है वो वन लेबर पर आवर में व्हीट एक यूनिट प्रोड्यूस कर पा रही है और वन लेबर पर आवर में राइस भी थ्री यूनिट ही प्रोड्यूस कर पा रही है। तो Absolute Cost Advantage दोनों में इंडिया को हो गया और एब्सोल्यूट कॉस्ट डिसएडवांटेज किसको हो गया, चाइना को हो गया दोनों में, क्योंकि चाइना दोनों ही व्हीट और राइस दोनों ही इंडिया के कंपेरिजन में ज़्यादा कॉस्ट में प्रोड्यूस कर रही है। वहीं पर इंडिया जो है चाइना के कंपेरिजन में दोनों ही चीज़ें कम कॉस्ट में प्रोड्यूस कर ले रही है। लेकिन फिर भी यहाँ पे ट्रेड होगा, यहाँ पे क्या होगा कि कॉस्ट कंपेरेटिव करेगी, यानी कि इंडिया अपने कॉस्ट को देखेगी कि व्हीट कितने कॉस्ट में प्रोड्यूस कर पा रही है और राइस कितने कॉस्ट में प्रोड्यूस कर रही है, और जो जिसमें ज़्यादा कॉस्ट आ रहा होगा उसको क्या कर लेगी, इंपोर्ट कर लेगी सामने वाले से। और चाइना क्या करेगा, जिसमें ज़्यादा कॉस्ट आ रहा है वो कम यूनिट प्रोड्यूस हो रहा है उसको नहीं बनाएगी, उसको एक्सपोर्ट कर लेगी, इंपोर्ट कर लेगी दूसरे कंट्री से, और जो है ज़्यादा प्रोड्यूस कर पा रही है कम कॉस्ट में उसको जो है वो और ज़्यादा प्रोड्यूस करके एक्सपोर्ट करेगी। तो यहाँ पे होता है Comparative Cost theory, यानी कि कंट्रीज़ अपने ही कम कॉस्ट में जो है कंपेयर करते हैं अलग अलग प्रोडक्ट के, और उसमें जो भी कॉस्ट जिसकी भी कॉस्ट ज़्यादा आ रही होती है उसको वो इंपोर्ट कर लेते हैं, और जिसकी कॉस्ट कम आ रही होती है ज़्यादा प्रोड्यूस कर पाते हैं उसको एक्सपोर्ट कर देते हैं। तो the ability of a party to produce a particular good or service at lower marginal and opportunity cost over another, यानी कि आप जो है दो गुड्स बना रहे हो, दोनों में से जो कम कॉस्ट में बना पा रहे होगे उसको आप जो है ज़्यादा प्रोड्यूस करके एक्सपोर्ट करोगे, और जो ज़्यादा कॉस्ट आ रही है जिसको बनाने में उसको क्या करोगे, इंपोर्ट कर लोगे दूसरी कंट्री से। तो ये जो है Comparative Cost theory कहलाता है। तो देखिए Comparative Cost theory क्या, जैसे कॉम्पैरेटिव एडवांटेज है किसके पास, आयरलैंड के पास, तो वहाँ पे चाइ चीज़ और बटर जो है आसानी से और ज़्यादा क्वांटिटी में प्रोड्यूस किया जाता है, क्योंकि वहाँ पे लैंड जो होते हैं वो डेयरी काउस के लिए सूटेबल होते हैं। इसी तरीके से चाइना में लेबर अच्छी खासी एबुडेंट मात्रा में वहाँ पे अवेलेबल है, तो वहाँ पे क्या होता है, इलेक्ट्रॉनिक आइटम को ज़्यादा प्रोड्यूस किया जाता है और बाकी चीज़ें इंपोर्ट कर ली जाती हैं। तो चाइना का एग्जाम्पल है। तो Comparative Cost, वहाँ पे आप अपने कंट्री में कंपेयर करिए कि आप कौन सा प्रोडक्ट कम प्राइस में ज़्यादा प्रोड्यूस कर पा रहे हो, कम कॉस्ट में ज़्यादा प्रोड्यूस कर पा रहे हो, आप उसको प्रोड्यूस करिए और एक्सपोर्ट करिए। नेक्स्ट है आपका जो है Factor Endowment Theory. तो Factor Endowment Theory में मतलब क्या होता है कि हर कंट्री में कहीं ना कहीं कोई ना कोई रिसोर्सेज ज़्यादा अमाउंट में अवेलेबल होते हैं, तो उस कंट्री को अपने उस रिसोर्सेज जो उसके यहाँ पे ज़्यादा अमाउंट में अवेलेबल हैं, तो अपने सारे इंटरनल रिसोर्सेज उसके प्रोडक्शन में लगा देने चाहिए, ताकि उसको ज़्यादा से ज़्यादा प्रोड्यूस करके उसको आप एक्सपोर्ट करिए। तो ये Factor Endowment Theory कहता है। The factor endowment theory holds that countries are likely to be abundant in different type of resources. If a country has a comparative advantage in a good that uses the factor with which it is heavily endowed, it should focus its production on that good. तो आपको किस पे फोकस करना है, जिसका आपके यहाँ पे ज़्यादा अमाउंट में अवेलेबल है फैक्टर, उसके प्रोडक्शन पे ज़्यादा फोकस करना है। आप सपोज करिए आपके यहाँ पे आयरन ओर सबसे ज़्यादा मिल रहा है, तो आयरन से रिलेटेड जो भी प्रोडक्ट आप बना रहे हो उस पर उसके प्रोडक्शन पे ज़्यादा ध्यान दीजिए और उसको एक्सपोर्ट करिए। ये चीज़ कहता है Factor Endowment Theory. तो गिवन बाय हेक्शर ऑलिन, ये थ्योरी किसने दिया था, हेक्शर ऑलिन ने दिया था। Countries with abundant oil tend to export oil, redirecting internal resources toward producing the factor they have and quantity. तो देखिए कंट्री जो जिनके पास कंट्री में ऑयल होता है तो वो क्या करते हैं, जो क्रूड ऑयल होता है जहाँ से पेट्रोल और डीजल आप मंगवा रहे होते हैं क्रूड ऑयल, तो क्रूड ऑयल जहाँ पे पाया जाता है वहाँ पे लोग अपने सारा रिसोर्सेज उस क्रूड ऑयल को निकालने और उसको जो है प्रोड्यूस करने में लगाते हैं, ताकि उसको ज़्यादा से ज़्यादा एक्सपोर्ट कर सके दूसरे कंट्रीज़ को। तो ये चीज़ होती है क्या Factor Endowment. आपके यहाँ पे ज़्यादा तेल है तो आप सारा कुछ जो है तेल के प्रोडक्शन पर लगाइए, खूब सारा तेल प्रोड्यूस करिए और एक्सपोर्ट करिए। तो ये Factor Endowment Theory कहलाता है। The country of Australia huge has huge endowment of natural resources comprising of valuable mineral as iron ore, coal, bauxite, gold, lead. तो ये क्या करते हैं कि ये सभी एशियन कंट्रीज़ को एक्सपोर्ट कर रहे हैं। तो एक ऑस्ट्रेलिया में ये मिनरल्स ज़्यादा मात्रा पे पाए जाते हैं, आयरन ओर हो गया, कोल हो गया, बॉक्साइट हो गया, गोल्ड लीड हो गया, तो यहाँ पे ज़्यादा पाए जाते हैं। तो लोग ऑस्ट्रेलिया में क्या होता है कि इनका प्रोडक्शन ज़्यादा से ज़्यादा करके एक्सपोर्ट किया जाता है बाकी कंट्रीज में। तो Factor Endowment Theory, जो भी आपके यहाँ पे ज़्यादा पाया जा रहा है उसके प्रोडक्शन, उसके द्वारा जो भी चीज़ प्रोड्यूस की जा रही है फिर उसके प्रोडक्शन पर ज़्यादा काम मेहनत करिए और उसको एक्सपोर्ट करिए, Factor Endowment Theory. But वैसे होता है कि जब ज़्यादा पाया जाए तो उसका प्रोडक्शन कॉस्ट भी क्या होगा, कम होगा। और नेक्स्ट है international product life cycle theory. International product life cycle theory कुछ नहीं है, यहाँ पे बस इतना बताया गया है कि कैसे आपका जो प्रोडक्ट जब इंटरनेशनल मार्केट में एंटर करता है तो कौन कौन से स्टेजेस हैं जहाँ से वो पास होता है, किस स्टेज पे आपको कौन सी स्ट्रेटजी लगानी है, क्या डिसाइड करना होता है। तो स्टेजेस आप सभी को पता होंगे, मार्केटिंग मैनेजमेंट भी आपने पढ़े हैं, इंट्रोडक्शन, ग्रोथ, मैच्योरिटी और डिक्लाइन, ये चार स्टेजेस होते हैं। तो ये जो थ्योरी थी ये दी गई थी रेमंड वर्नन द्वारा। The product life cycle theory is an economic theory that was developed by Raymond Vernon. This cycle describe how a product mature and decline as a result of internationalization. तो जब आप प्रोडक्ट को इंटरनेशनल मार्केट में लॉन्च करते हो तो कैसे प्रोडक्ट पास करता है डिफरेंट स्टेजेस और कैसे वो मैच्योर करता है और कैसे वो डिक्लाइन फेज में आता है, वो चीज़ यहाँ पे आपको यहाँ पे देखनी होती है। Explain the cycle that products go through when expose to an international market. तो जब इंटरनेशनल मार्केट में प्रोडक्ट को इंट्रोड्यूस करते हो तो कैसे वो क्या साइकिल फॉलो करता है आपका प्रोडक्ट, वही international product life cycle theory show करता है। तो यहाँ पे देखिए नॉर्मली यही स्टेजेस होते हैं, इंट्रोडक्शन होता है मार्केट में, फिर उसका ग्रोथ होता है इंटरनेशनल मार्केट में। अब यहाँ पे देखिए नॉर्मली जो आपने मार्केटिंग मैनेजमेंट पढ़ा हुआ वो क्या होगा, नेशनल मार्केट में होता है, डोमेस्टिक में। यहाँ पे इंटरनेशनल मार्केट यानी कि आप आपने अपना प्रोडक्ट दूसरे कंट्री में इंट्रोड्यूस किया तो वहाँ पे वो इंट्रोडक्शन फेज होगा कि जैसे सपोज करिए कि आपने प्रोडक्ट प्रोडक्ट चाइना में इंट्रोड्यूस किया तो चाइना में इंट्रोडक्शन फेज होगा, चाइना में इंट्रोड्यूस हुआ, लोगों ने पता चला, वो ग्रोथ हुआ और सेल हुआ, मैच्योरिटी स्टेज पे आ गया, फिर डिक्लाइन हो गया। तो अब यहाँ पे आपको अपनी स्ट्रेटजीज देखनी है कि कहाँ पे कौन सी स्ट्रेटजी लगानी है, कैसे दोबारा से उसको रिवाइव करना अगर डिक्लाइन स्टेज में जा रहा है, कैसे उसको और ज़्यादा प्रॉफिट करना है, कैसे क्या क्या उसमें चेंजेस करने हैं, तो ये आपको उसमें उसके अकॉर्डिंग डिसीजन लेनी होती है। तो international product life cycle theory, introduction, growth, maturity, decline, ये वो फेजेज है जहाँ से जब आप इंटरनेशनल मार्केट में अपने प्रोडक्ट को इंट्रोड्यूस करते हो तो कौन कौन से फेजेस से वो पास ऑन होता है और कौन कौन से स्ट्रेटजीज आपको वहाँ पे लगानी चाहिए होती हैं। तो ये पांच इंपॉर्टेंट थ्योरी थी इंटरनेशनल ट्रेड थ्योरी से related. Wish you all the best, keep watching, subscribe the channel for more videos. Thank you.